हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करते हैं tunnel diode पर। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि tunnel को हिंदी में क्या कहा जाता है। तो tunnel का मतलब होता है फ्रेंड्स सुरंग, ठीक है। तो सुरंग यानी क्या? सुरंग यानी कि एक ऐसी जगह, यानी एक ऐसा रास्ता जो बहुत ही तंग होगा, ठीक है, बहुत ही नेरो होगा। तो उसमें से क्या करते हैं कि एक साथ ज्यादा लोग उसमें से एंटर नहीं कर सकते, यानी वहां से ज्यादा लोग उस रास्ते से नहीं चल सकते, नहीं गुजर सकते। तो क्या करना पड़ता है कि एक एक करके उसमें से गुजरना पड़ता है, ठीक है। तो इसी तरीके से tunnel diode के केस में क्या होता है कि इसमें जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो एक एक करके फ्लो करते हैं करंट के लिए, ठीक है, एक एक करके फ्लो करते हैं करंट के लिए। फ्रेंड्स कहते हैं 1957 में, 1957 में लियो इसाकी नाम के एक साइंटिस्ट थे जिन्होंने कहा था कि semiconductor मटेरियल्स जो हैं उनमें tunneling effect भी पाया जाता है, इसीलिए tunnel diode को Esaki diode के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। फ्रेंड्स ये जो tunnel diode है ये भी हमारे पास पी टाइप semiconductor मटेरियल और एन टाइप semiconductor मटेरियल से ही बना हुआ एक डिवाइस है, एक डायोड है। लेकिन ये क्या करता है, negative resistance को शो करता है। क्या करता है? negative resistance को शो करता है। कहां पर शो करेगा negative resistance? तो जो forward voltage होगी, forward voltage, तो forward voltage जो होगी उसकी जो दो वैल्यूज होंगी उसके बीच में ये negative resistance को शो करता है, ठीक है। अब ये हमारे पास negative resistance क्या होता है? तो negative resistance क्या होता है फ्रेंड कि अगर हम वोल्टेज को इंक्रीज करते हैं, वोल्टेज को अगर हम इंक्रीज करते हैं यानी कि बढ़ाते हैं, तो करंट हमारी क्या होती है, डिक्रीज हो जाती है, यानी कि कम हो जाती है। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये हुआ कि ये ओम्स लॉ को ओबे नहीं करता। यहाँ पर ओम्स लॉ हमारे पास क्या कहता है कि जो वोल्टेज होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है करंट के, यानी वोल्टेज को अगर हम इंक्रीज करेंगे तो करंट भी हमारे पास इंक्रीज होती है। लेकिन यहां पर तो उल्टा हो रहा है। यहां पर negative resistance क्या होता है कि वोल्टेज को अगर हम इंक्रीज कर रहे हैं तो करंट हमारी डिक्रीज हो रही है। तो यहां पर इसका क्या मतलब है कि ओम्स लॉ यहां पर फॉलो नहीं होता है।
ठीक है, तो यहाँ पर क्या होता है कि ये जो हमारे पास tunnel diode है ये क्या करता है, negative resistance शो करता है। कहाँ पर शो करता है, तो forward voltage जो होगा उसकी जो दो वैल्यूज होंगी उसके बीच में ये negative resistance को शो करता है। और ये हम देख सकते हैं वोल्ट एम्पियर कैरेक्टरिस्टिक से। तो यहाँ पर हमने वोल्ट एम्पियर कैरेक्टरिस्टिक यहाँ पर बनाया हुआ है। ये हमारे पास हुआ वी एफ यानी कि forward voltage, और यहाँ से हुआ हमारे पास आई एफ, करंट को आई से डिनोट किया जाता है, तो ये हमारे पास है फॉरवर्ड करंट यानी आई एफ। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, इनिशियली हमारे पास एट नो वोल्टेज पर यानी ना के बराबर वोल्टेज पर हमारी जो करंट है एकदम से बढ़ रही है, यानी शार्पली राइज होती है। तो ये राइज होगी लेकिन एक लिमिट तक ये राइज होगी। तो ये यहाँ पर टॉप पर हमारे पास जो करंट हमें मिलेगी उसे हम कहेंगे पीक करंट आईपी, और यहाँ पर जो हमारे पास वोल्टेज मिलेगा तो वो वोल्टेज क्या होगा, वीपी यानी कि पीक वोल्टेज। फर्दर हम यहाँ से वोल्टेज को इंक्रीज करेंगे तो ये जो करंट है वो यहाँ से क्या होगी, घटती जाएगी यानी डिक्रीज होती जाएगी होती जाएगी, तो एक लिमिट तक यहाँ पर ये डिक्रीज होगी। तो यहाँ पर हमारे पास जो वोल्टेज मिलेगा वो होगा हमारे पास वीवी यानी वैली वोल्टेज, और यहाँ पर जो हमारे पास करंट हमें मिलेगी यहाँ पर उसे हम क्या कहेंगे, आईवी यानी वैली वोल्टेज। और उसके बाद अगर फिर से हम यहाँ से वीएफ यानी forward voltage को इंक्रीज करेंगे तो जो करंट है हमारे पास वो एक नॉर्मल डायोड की तरह फ्लो करेगी। तो यहाँ पर क्या होगी, ये कन्वेंशनल, कन्वेंशनल करंट। अगर यहाँ से क्या करेंगे कि फर्दर वोल्टेज को इंक्रीज करेंगे आगे तो एक नॉर्मल डायोड की तरह करंट हमारी इंक्रीज होगी वोल्टेज के इंक्रीज करने से। तो हमें क्या मिला कि फॉरवर्ड रीजन में, forward direction के रीजन में हमारे पास क्या हुआ, हमारे पास दो हमें क्या मिली, forward voltage मिली। एक तो हमारे पास वीपी है पीक वोल्टेज, और दूसरी हमें मिली वीवी यानी वैली वोल्टेज। तो दो फॉरवर्ड वोल्टेजेस हमें मिली। तो इसके बीच में हमारा जो tunnel diode है वो negative resistance को शो करता है। तो यहाँ पर कहाँ पर है ये, ये जो रीजन है वीपी और वीवी के बीच में, ये जो यहाँ पर हमारा रीजन है, इस रीजन को हम कहते हैं negative resistance region, negative resistance रीजन, यानी कि यहाँ पर क्या होता है, वोल्टेज के इंक्रीज करने से यहाँ पर करंट जो है वो डिक्रीज होती है। तो ये क्या है, यहाँ पर negative resistance रीजन है। ठीक है, क्या होता है फ्रेंड्स कि जब हम semiconductor को यानी कि tunnel diode को, ये जो semiconductor है यानी semiconductor मटेरियल से बना हुआ ये जो डिवाइस है, ये जो डायोड है, इसको हम हेवनली डोपिंग करते हैं। हेवनली डोपिंग का मतलब है कि इसमें जो impurities है वो हेवनली ऐड करते हैं, यानी बहुत ज्यादा क्वांटिटी में इसमें impurities ऐड की जाती है। तो क्या है कि एक सर्टन, एक खास forward direction रीजन में, तो एक खास इस रीजन में, forward direction के खास रीजन में, यहाँ पर एक खास रीजन में ये क्या करता है कि negative resistance को शो करता है, यानी current decrease होती है वोल्टेज के इंक्रीज करने से। तो इसी किस्म के डायोड को हम क्या कहते हैं, tunnel diode कहते हैं। फ्रेंड्स, ये जो डायोड है, मतलब ये जो tunnel diode है हमारे पास, इसमें जो हम impurities यानी कि इसमें जो हम impurities की क्वांटिटी जो ऐड करते हैं, कहते हैं कि थाउजेंड टाइम्स ज्यादा की जाती है, थाउजेंड टाइम्स ज्यादा की जाती है एक नॉर्मल डायोड के कंपेयर में। यानी नॉर्मल डायोड जो है उसके कंपेयर में अगर हम देखें तो थाउजेंड टाइम्स ज्यादा इसमें impurities की क्वांटिटी जो है वो ऐड की जाती है। तो उसकी वजह से क्या होता है, जब इसमें ज्यादा क्वांटिटी में impurities ऐड करते हैं तो क्या हो जाता है कि ये जो आप एम्प्टी पोर्शन यहां पर देख रहे हैं, this is called depletion layer. इसको हम डेप्लेशन लेयर कहते हैं। डेप्लेशन लेयर, डेप्लेशन का मतलब ही होता है कि डेफिसिट ऑफ चार्ज कैरियर्स, यानी कि इसमें चार्ज कैरियर्स की कमी रहती है, ना ही इसमें होल्स होंगे और ना ही इसमें इलेक्ट्रॉन्स होंगे। तो ये क्या होगा, एम्प्टी पोर्शन होगा। So this is called depletion layer. ठीक है, तो यहां से हमारे पास ये जो P है, ये P टाइप semiconductor मटेरियल है, दूसरी साइड से N टाइप semiconductor मटेरियल है। P टाइप semiconductor मटेरियल में हमारे पास होल्स होते हैं जिन पर प्लस का साइन होगा, और N टाइप semiconductor मटेरियल में इलेक्ट्रॉन्स होंगे, तो इसमें इलेक्ट्रॉन्स पर माइनस का साइन रहता है। आप इस तरीके से भी याद रख सकते हैं, P यानी पॉजिटिव तो इसमें प्लस का साइन होगा होल्स पर, N मीन्स नेगेटिव तो इसमें इलेक्ट्रॉन्स पर माइनस का साइन होगा। ठीक है, तो हैवी डोपिंग के कारण क्या होता है, जब हैवी impurities यानी बहुत ज्यादा क्वांटिटी में जब हम impurities ऐड करते हैं तो ये जो डिप्लेशन लेयर होती है ये बहुत ही नेरो हो जाती है, बहुत ही तंग हो जाती है। कहते हैं कि नॉर्मल डायोड जो है, अगर इसकी हम बात करें, इसके कंपेयर में अगर बात करें तो इसकी जो डिप्लेशन लेयर है वो हंड्रेड टाइम्स जो है वो कम हो जाती है नॉर्मल डायोड से, यानी इसकी जो डिप्लेशन लेयर है वो हंड्रेड टाइम्स क्या हो जाती है, कम हो जाती है नॉर्मल डायोड से, इतनी नैरो हो जाती है। तो क्या होता है, थोड़ी सी ही अगर यहाँ से अप्लाई वोल्टेज हम देंगे तो कंडक्शन हमारा स्टार्ट हो जाएगा, यानी इलेक्ट्रॉन्स हमारे फ्लो करना शुरू कर देंगे। इस डायोड को भी यानी tunnel diode को भी हम क्या करते हैं, forward biased ही करते हैं, यानी बैटरी के प्लस को डिवाइस के प्लस के साथ कनेक्ट करते हैं और बैटरी के नेगेटिव को डिवाइस के नेगेटिव के साथ कनेक्ट करते हैं। This is called the forward bias. ठीक है, अब क्या है फ्रेंड्स कि valence electrons जो होते हैं, valence इलेक्ट्रॉन यानी यहाँ पे आप, मैं आपको बताता हूं, ये हम इस तरीके से समझते हैं, ये मेरे पास क्या है, एटम है, जिसके अंदर से क्या होता है, न्यूक्लियस होता है। सबसे अंदर वाला पार्ट जो होता है न्यूक्लियस होता है, जिसमें प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होता है। प्रोटॉन जो है पॉजिटिव चार्ज होता है, न्यूट्रॉन पर कोई चार्ज नहीं होता है। ठीक है, तो यहाँ पर क्या होता है, न्यूक्लियस होता है और न्यूक्लियस के बाहर से हमारे पास ये जो ऑर्बिट्स होते हैं, शेल्स होते हैं, इनमें हमारे पास इलेक्ट्रॉन्स होंगे। ठीक, तो सबसे बाहर वाला जो ऑर्बिट होगा उसको हम कहते हैं आउटर मोस्ट या फिर वैलेंस शेल या फिर वैलेंस ऑर्बिट। तो इसमें अगर हमारे पास जो इलेक्ट्रॉन होगा तो हम इसको क्या कहेंगे, valence इलेक्ट्रॉन, यानी वैलेंस शेल में जो इलेक्ट्रॉन होगा तो उसे हम क्या कहेंगे, valence इलेक्ट्रॉन। तो valence इलेक्ट्रॉन जो है किसी न किसी फोर्स के साथ हमारा जो है न्यूक्लियस के साथ कनेक्टेड होगा। तो अगर हमने valence इलेक्ट्रॉन को निकालना होगा तो यहाँ पर कुछ न कुछ हमें एनर्जी की जरूरत पड़ेगी, और जब हम जब ये इलेक्ट्रॉन यहाँ से निकलेगा तो वो फ्री होगा, यानी वो करंट को बना सकता है, वो फ्री होगा, है ना। तो यहाँ पर क्या होता है, हमारे पास सेमीकंडक्टर्स जो होते हैं उसमें हमारे पास होती है energy band diagram. कुछ इस तरीके से energy band diagram होती है। एक तो हमारे पास होता है valence band जिसमें हमारे पास इलेक्ट्रॉन्स होते हैं valence band में, और दूसरा होता है हमारा conduction band, यानी conduction band में valence band से जब इलेक्ट्रॉन निकलेगा तो वो कहां पर जाएगा, conduction band में, जहां पर वो फ्री होगा, वो करंट को बना सकता है। और इसके बीच में ये जो गैप है हमारा, इसको कहते हैं एनर्जी गैप, या फिर कह सकते हैं हम फॉरबिडन एनर्जी गैप होता है। ठीक है, तो valence band से इलेक्ट्रॉन का मूवमेंट करना यानी निकलना conduction band की तरफ, है ना, valence band से conduction band में इलेक्ट्रॉन्स का निकलना, थोड़ी सी अप्लाई वोल्टेज यानी थोड़ी सी ही वोल्टेज हम देंगे और valence band से इलेक्ट्रॉन निकलेगा और conduction band में जाएगा, इसी को हम Tunneling कहते हैं। क्या कहते हैं इसको हम, इसको हम Tunneling कहते हैं, ठीक है, Tunneling कहते हैं। तो इलेक्ट्रॉन जो valence band से जो इलेक्ट्रॉन निकलता है conduction band की तरफ, वो इस तरह से दिखाई देता है जिस तरीके से tunnel में एक एक करके एंटर करते हैं, उसी तरीके से इलेक्ट्रॉन भी इस तरीके से दिखाई देता है valence band से conduction band, मतलब फॉरबिडन एनर्जी गैप से दिखाई देता है कि एक एक करके, यानी एक के बाद एक फ्लो करता है, इस तरीके से जा रहा होता है conduction band की तरफ, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर क्या होता है कि थोड़ी सी ही वोल्टेज देने पर यहाँ से valence band से इलेक्ट्रॉन निकलेगा और conduction band में जाएगा। सिंपली बात यहाँ पर है कि ये जो हमारे पास डिप्लेशन लेयर होती है बहुत ही कम होती है, तो थोड़ी सी ही यहाँ से हम अप्लाई वोल्टेज देंगे तो यहाँ पर क्या होंगे, इलेक्ट्रॉन्स फ्लो करना शुरू कर देंगे, यानी कंडक्शन स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। अब हम इसकी सिंबल की बात करते हैं। तो इसका जो सिंबल है ये हमारे पास नॉर्मल डायोड का सिंबल होता है, तो यहाँ से थोड़ा सा इसको बैंड करते हैं हम तो ये हो जाता है tunnel diode का सिंबल, ठीक है। तो ये हमारे पास यहाँ से एनोड होगा जो कि पॉजिटिव सिरा होता है, और दूसरी तरफ से ये हमारे पास कैथोड होगा जो कि हमारे पास क्या होता है, नेगेटिव सिरा होता है, ठीक। तो ये this is the symbol of tunnel diode. तो इसका यूज देखते हैं हम, tunnel diode को यूज किया जाता है, ये बहुत ही मतलब फास्ट स्विचिंग डिवाइस होता है, बहुत ही जल्दी ये स्टार्ट हो जाता है। तो इसको एज ए नेगेटिव फीडबैक के लिए यूज में लाया जाता है। इसको high frequency, high frequency oscillators में यूज में लाया जाता है, एम्पलीफायर्स में यूज में लाया जाता है, ठीक है। तो ये बहुत ही फास्ट स्विचिंग डिवाइस होता है और इसको मैन्युफैक्चर किया जाता है जर्मेनियम से। मोस्टली इसको जर्मेनियम से जो है मैन्युफैक्चर किया जाता है। और हमारे पास दूसरा ऑप्शन भी है गैलियम आर्सेनाइड से, तो गैलियम आर्सेनाइड से भी इसको मैन्युफैक्चर किया जाता है, यानी तैयार किया जाता है। तो ठीक है फ्रेंड्स, तो इसको मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, अगर आप नोट करना चाहते हैं तो आप वहां से भी नोट कर सकते हैं, ठीक है। सो आज के लिए इतना ही, थैंक यू।